मिलना चूँकि व्यावसायिक और मेडिकल के क्षेत्र में है, जहाँ पर लाखों करोड़ों की संख्या में बहाली है, कभी बैठ नहीं सकता लाखों करोड़ों की संख्या में, जहाँ भारत में करोड़ों की संख्या में इसमें बहाली है।
जी। कभी वो बैठ भी नहीं सकते।
तो एक छोटा सा पहल है कि अट्ठाईस सौ सीट पर हमारे सभी संस्थानों में मान्यता दिया गया और अट्ठाईस सौ बच्चे एक साल हमारे यहाँ से निकलेंगे। ये तो बहुत छोटा मात्रा उस वैकेंसी का जो बच्चे।
जी। नमस्कार, आप news4nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। बिहार में बेरोजगारी एक मुद्दा बन चुका है। हालांकि सरकार की तरफ से आश्वासन दिया गया है कि 20 लाख लोगों को सरकारी नौकरी और रोजगार देंगे। हालांकि इस पर कितना खरा उतरता है तो भविष्य की बात है, लेकिन फिलहाल S K Mandal group of institution के तरफ से एक अच्छी पहल की गई है। क्या कुछ है उसके बारे में हमारे साथ जान-, ज़्यादा जानकारी के लिए हैं एस के मंडल, जो इस ग्रुप के चेयरमैन हैं। सर, स्वागत है आपका news4nation में।
जी धन्यवाद।
अ, क्या कुछ नया करने जा रहा है इस बार आपका institution?
S K Mandal group of institutions के द्वारा बिहार में छः जगहों पर व्यावसायिक प्रशिक्षण कोर्स में प्रशिक्षण देने के लिए संस्थान का संचालन किया जा रहा है। पूर्णिया में Krishna institute of paramedical science है, Krishna institute of higher education Murliganj Madhepura में है, Krishna institute of nursing and paramedical science Samastipur में है, Krishna institute of IT and management Samastipur में है, Krishna Vidyapati institute of higher education Samastipur में है, Krishna institute of higher education एक पटेल नगर पटना में है।
जी।
ये सभी संस्थानों में जो प्रशिक्षण कोर्स चलाए जा रहे हैं जिसका वो सभी व्यावसायिक प्रशिक्षण कोर्स है। इसमें सत्र 2022 में नामांकन के लिए हम लोगों ने एक राष्ट्रीय स्तर पर प्रवेश परीक्षा आयोजित किया। उस प्रवेश परीक्षा का सबसे खास उद्देश्य था ये कि सभी संस्थानों में जितने भी कोर्स में प्रशिक्षण दिए जा रहे हैं उस कोर्स के लिए नामांकन के लिए जो बच्चे आवेदन दे रहे हैं उसमें जो प्रथम स्थान पर आएंगे और द्वितीय स्थान पर आएंगे उनके लिए संस्था के द्वारा एक छात्रवृत्ति योजना लाई गई है। प्रथम स्तर पर के बच्चे को पूरी तरह पूरी फीस कर जो है जो संस्था के द्वारा निर्धारित फीस की दी गई है, सरकार के द्वारा भी निर्धारित फीस और संस्था के द्वारा दोनों सेम है, तो वो फीस की जो राशि है उसको छात्रवृत्ति के रूप में बच्चे को छात्र छात्राओं को दी जाएगी। और द्वितीय स्थान पर जो बच्चे आएंगे उसको आधे फीस के को जो है छात्रवृत्ति के रूप में दी जाएगी। तो ये तो संस्था के द्वारा एक पहल है कि इसमें इस तरह से छात्रवृत्ति दी जाएगी। तो इसके लिए हम लोगों ने राष्ट्रीय स्तर पर प्रवेश परीक्षा आयोजित किया। जो बच्चे इसमें मेधावी छात्र छात्रवृत्ति का भी लाभ लेंगे और जो छात्रवृत्ति का लाभ नहीं ले पाएंगे वो सरकार के द्वारा जो निर्धारित फीस उसके द्वारा नामांकन लेंगे। नामांकन के उपरांत जो है जो हमारा कोर्स कंप्लीट होता है या पूर्व में भी जो कोर्स होते आया है, तो जो आप बेरोजगारी की बात कर रहे हैं, ये सभी कोर्सेज ऐसे हैं इसमें ट्रेनिंग लेने के बाद बच्चे बेरोजगार नहीं रहेंगे, क्योंकि ये सभी व्यावसायिक प्रशिक्षण कोर्स हैं। आप पिछले तीन साल में अनुमानतः देख रहे हैं कि कोरोना काल में पूरे देश दुनिया में नर्सिंग स्टाफ, पैरामेडिकल स्टाफ का कितना कमी था और अभी भी कमी है।
बिल्कुल, निश्चित तौर
उसको एक साल में तो पूरा कर नहीं पाए हम लोग। तो इस क्षेत्र में जो बच्चे ट्रेनिंग लेंगे उनको नौकरी मिलना निश्चित है।
हम्म। हम्म।
और इस नौकरी में भी हमारे द्वारा एक पहल की गई है कि जो बच्चे 90 परसेंट हमारे यहाँ क्लास करेंगे उसको 100 परसेंट कैंपस प्लेसमेंट के साथ हम लोग विदाई करेंगे फाइनल ईयर के बाद।
हम्म। हम्म। जी।
उसमें क्या है कि हम लोग बिहार के और बिहार के बाहर जो भी अस्पताल है, प्राइवेट अस्पताल, सरकार की नौकरी मिलने में हो सकता पास करेगा तो एक साल दो साल लेट लगेगा।
हम्म। हम्म।
सरकार के द्वारा इतनी योजना में इसमें बहाली है। अभी एएनएम का आप लीजिएगा तो एएनएम में लाखों की संख्या में बिहार में बहाली है।
हम्म।
स्टूडेंट जो पास करते हैं तो उनको नौकरी मिलना तय है। अभी भी दस हज़ार सात सौ का सरकार के द्वारा बहाली निकाला गया है। जो हमारे संस्थान से बच्चे ट्रेनिंग करके पास करेंगे, जो अच्छा महिलाएं हैं ट्रेनिंग करके पास करेंगे, उनको नौकरी मिलना तय है।
हम्म।
तो ऐसा ऐसा कोर्स है हमारे यहाँ।
जी।
इसके बाद इस जो छात्रवृत्ति परीक्षा का हम लोगों ने आवेदन फॉर्म के लिए दिया था कि राष्ट्रीय स्तर परीक्षा लेंगे, तेरह अगस्त तक इसका तिथि था आवेदन फॉर्म जमा करने के लिए।
हम्म। हम्म। जी।
इसको तेरह अगस्त के बाद हमको पता चला कि मतलब बहुत लोगों को हम लोग जानकारी नहीं दे पाए, तो, तो हम हाँ डेट को आगे हम लोग बढ़ाए आपके माध्यम से, मतलब अगला तीन अक्टूबर तक इसका हम प्रवेश परीक्षा का फॉर्म जमा करने के लिए डेट निर्धारित किए हैं।
हम्म। जी। तो क्या डेट और भी आगे बढ़ाया जाएगा? क्या ता, क्या तारीख क्या निर्धारित किया है सर? जी।
ये आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से हम पूरे वहाँ तक पहुँचना चाह रहे हैं जो लोग नहीं देख पाए इसको।
बिहार या बिहार के बाहर से भी?
हाँ, सभी राष्ट्रीय स्तर पर हम परीक्षा आयोजित किए हैं, तो वो जहाँ भी इसको देखेंगे लोग, अधिक से अधिक लोग इसमें शामिल होंगे।
जी।
चूँकि मामला ये छात्रवृत्ति का है, बाद में ये कोई नहीं कहे कि हमको पता ही नहीं चला और हम आवेदन फॉर्म जमा नहीं किए।
हम्म। बिल्कुल। क्या तो ये फॉर्म भरने के लिए कोई शुल्क वगैरह भी है क्या कुछ है?
हाँ, तो इसमें जो है आवेदन फॉर्म जैसे जमा करवा रहे हैं तो परीक्षा शुल्क, परीक्षा देने के लिए जो आवेदन शुल्क है दो सौ रुपया देकर बच्चे फॉर्म भरेंगे, परीक्षा होगा उनका, परीक्षा में सफल जो उम्मीदवार होंगे मेधा सूची के आधार पर काउंसलिंग कराया जाएगा।
हम्म। जी। हम्म। ऑफलाइन है या ऑनलाइन फॉर्म है?
ये दोनों स्थिति में फॉर्म भरा रहे हैं, ऑनलाइन के माध्यम से भी फॉर्म भरा रहा है, ऑफलाइन के माध्यम से।
जी।
और हमारे संस्था का जो वेबसाइट है W W W dot S K M G I dot in पे ऑनलाइन के माध्यम से फॉर्म भरा जा रहा है और ऑफलाइन के माध्यम से हमारे द्वारा जो भी संस्था का संचालन किया जा रहा है उसमें ऑफिस में आकर के वो हार्ड कॉपी में फॉर्म जमा कर सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
साथ ही साथ हमारा एक जो कंपेनिंग चल रहा है, हिंदुस्तान अखबार के साथ कंपेनिंग चल रहा है, जो कि बिहार में जितने भी हिंदुस्तान अखबार का कार्यालय है वहाँ भी हमारा परीक्षा फॉर्म उपलब्ध है।
हम्म। हम्म।
बच्चे वहाँ भी जाके फॉर्म भरेंगे तो फॉर्म हमारे कार्यालय में जमा होगा।
सर, एक चीज़ देखा गया है कि जब अ, सरकार के पास में कोई ऐसी स्कीम नहीं होती है तो ल- अधिकतर वो बातों को टालते नजर आती है। इसी क्रम में अगर देखा जाए तो जैसे कि आपने बताया कि हमारे इंस्टीट्यूशन में बहुत सारे ऐसे कोर्स हैं जो लो, लोग करके बैठे हुए हैं, अधिकतर बहालियाँ न निकलने के कारण लोग और काफ़ी बेरोजगार हैं। क्या लगता है कि आप आपके लिए वो चुनौती बनती जाएगी, तो फिर उसको कैसे आप सॉल्यूशन निकले?
नहीं नहीं, ये हमारे लिए, हमारे संस्थान के लिए चुनौती नहीं होगी। जो S K Mandal group of institutions के, के अंतर्गत जो संस्थान का संचालन किया जा रहा है, ये सभी संस्थान व्यावसायिक कोर्स है।
हम्म। जी।
आप देख रहे हैं कि जगह जगह पर नर्सिंग होम है, अस्पताल है। आप कहीं भी जाइएगा अस्पताल में इलाज कराने के लिए, पांच आदमी अगर वहाँ काम कर रहा है तो एक दो आदमी उसमें अच्छे ट्रेंड आदमी है तो शायद वो पढ़े होंगे और, और आदमी को ऐसा ही किसी तरह काम चला रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर हमारे संस्थान से बच्चे पास करेंगे तो वो जो अनट्रेंड आदमी कहीं काम करे उसके जगह पर ट्रेंड आदमी काम करेगा तो शायद अस्पताल भी अच्छा होगा, और वहाँ जो इलाज कराने लोग आएंगे उनको भी सुविधा मिलेगी।
हम्म। यानी कि ये कोर्स करने के बाद में हर हाल में लोगों को फ़ायदा है।
तो ये बताना पड़ेगा, हर हाल में उनको नौकरी मिलना, चूँकि व्यावसायिक और मेडिकल के क्षेत्र में है जहाँ पर लाखों करोड़ों की संख्या में बहाली है, कभी बैठ नहीं सकता, लाखों करोड़ों की संख्या में, जहाँ भारत में करोड़ों की संख्या में इसमें बहाली है।
जी। कभी वो बैठ भी नहीं सकते।
तो एक छोटा सा पहल है कि अट्ठाईस सौ सीट पर हमारे सभी संस्थानों में मान्यता दिया गया और अट्ठाईस सौ बच्चे एक साल हमारे यहाँ से निकलेंगे।
हम्म।
तो ये तो बहुत छोटा मात्रा उस वैकेंसी का, जो बच्चे निकलेंगे उनको नौकरी मिलना ही है उसमें, चाहे प्राइवेट में हो।
जी। महिलाओं को और कैसे प्रेरित करेंगे?
इसमें जैसे ए एन एम का कोर्स है, इसमें सिर्फ महिलाओं के लिए है और उसका एज भी जो सीमा रखा गया है, मतलब सत्रह साल से पैंतीस साल के अंदर में जो महिलाएं इस ट्रेनिंग को कर सकते हैं।
जी। हम्म।
एक दो साल का मात्र कोर्स है। ये दो साल का कोर्स करके तुरंत उनको जो नौकरी मिलेगा पैंतीस हज़ार रुपये महीना का नौकरी मिलता है। तो ये बहुत बड़ी बात है।
हम्म।
और दो साल हम लोगों को उसको, उसको ट्रेनिंग कराना है। इंटर पास महिलाएं हैं, अगर घर में बैठा हुआ तो उनको हम लोग प्रेरित करेंगे कि आप ए एन एम का कोर्स कर लीजिए।
अच्छा, एक चीज़ और है कि जो कोर्सेज आप, आपके यहाँ क- कराई जा रही है, इसके क्या कुछ फ़ी हैं, क्या कुछ उसको?
जी। हाँ, ये चूँकि हम लोगों का संस्थान जो है प्राइवेट कॉलेज है, तो सरकार के द्वारा जो निर्धारित शुल्क है कि प्राइवेट कॉलेज को ये फीस लेना, वही फीस हम लोगों के द्वारा भी निर्धारित किया गया है।
जी।
तो ये जो छात्रवृत्ति के अंतर्गत आएंगे और उसके बाद छात्रवृत्ति तो एक संस्था के एक छोटा सा पहल है कि सौ बच्चे लगभग इससे प्रभावित होंगे और सौ बच्चे को छात्रवृत्ति मिलेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
सरकार के द्वारा स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड एक योजना लागू की गई है आज से दो हज़ार सत्रह में।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म।
हमारे माननीय मुख्यमंत्री का बहुत ही मेधावी योजना है और वो चाहते हैं कि कोई भी गरीब बच्चा पैसों की वजह से उनका पढ़ाई नहीं छूटे, तो उस शिक्षा प्राप्त करने के लिए एक स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना को लागू किया।
हम्म।
हमारे संस्थान में फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा कोर्स ऐसा है जिसमें स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ दिया जा रहा है और अभी बच्चे पढ़ रहे हैं।
हम्म।
तो अगर उनके पास नहीं भी पैसा, अगर हमारे यहाँ प्रवेश परीक्षा में सम्मिलित होते हैं तो फीस वो सरकार के स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना से लेकर कॉलेज में जमा करेंगे और उनका पढ़ाई हम पूरा कराएंगे।
सर, एक एक सवाल और है कि बिहार में बहुत सारे ऐसे कोचिंग संस्थान हैं, ऐसे बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं, आपके इंस्टीट्यूट में और क्या बेहतर दे रहे हैं लोगों को कि आपके इंस्टीट्यूट में लोग ज़्यादा ज़्यादा लोग आएँ?
जी, हमारे इंस्टीट्यूट में बेहतर दे रहे हैं कि हम लोगों के जितने भी शिक्षकों को नियुक्त किए हैं, अभी, अभी हम लोग बिहार में एजुकेशन को मतलब कुछ समय पहले से अच्छे एजुकेशन में अच्छा कर रहे हैं, लेकिन जो हमारे यहाँ शिक्षक है तो शिक्षक तो पहले के पढ़े हुए हैं, तो वो तो उस समय नहीं था बिहार में पढ़ा, जैसे बीएससी नर्सिंग कोर्स हमारे यहाँ चलाए जा रहे हैं।
हम्म। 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 जी जी।
बीएससी नर्सिंग कोर्स में जो सरकार का गाइडलाइन है कि जो पाँच साल पहले बीएससी नर्सिंग किया है वो उसमें एसोसिएट और जो लेक्चरर होंगे ये सब होंगे, तो उस समय पास आउट का तो है नहीं यहाँ पे।
हम्म।
तो हमने राष्ट्रीय स्तर पर इसका अखबार में विज्ञापन दिया था कि शिक्षकों की हमको ज़रूरत है और राष्ट्रीय स्तर पर सभी लोग लगभग पाँच सौ टीचर हमारे यहाँ आवेदन दिए थे।
हम्म। हम्म।
उसमें से इंटरव्यू के द्वारा उस पाँच सौ टीचर हम सभी संस्थान में शिक्षक बहाल किए और सभी संस्थानों में जो भी व्यवस्था हम लोग किए हैं, जैसे लाइब्रेरी का व्यवस्था है, ई लाइब्रेरी का व्यवस्था है, उसमें प्रैक्टिकल का व्यवस्था है और सभी में जो व्यवहारिक प्रशिक्षण है, सबसे बड़ी बात व्यवहारिक प्रशिक्षण पर चलिए।
हम्म। हम्म।
व्यवहारिक प्रशिक्षण में संस्था का जो अपना अस्पताल हो तो है ही, लेकिन सरकार के सभी मेडिकल कॉलेज हमारा जैसे समस्तीपुर में जो कॉलेज है, दरभंगा मेडिकल कॉलेज के अस्पताल में उनको ट्रेनिंग कराया जा रहा है। तो एक बहुत बड़ी पहल है, एक प्राइवेट संस्था का स्टूडेंट जो है दरभंगा मेडिकल कॉलेज में जाकर अस्पताल में प्रशिक्षण करके वो सीख रहे हैं, तो ऑलरेडी उनको ट्रेनिंग हम लोग दे रहे हैं, तो इसलिए औरों से हम लोग अलग हैं।
तो ऑलरेडी पहले से उनको उनको तो जी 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 बिल्कुल। एक थोड़ा ये जो लिटरेचर में आपने जो कोर्स के बारे में जो कुछ भी मेंशन किया है, आपने जो कुछ भी इसको, इसको थोड़ा सा एक बार एक्सप्लेन कर सकते हैं क्या?
जी। इसमें हमारे यहाँ जो कोर्सेज होते हैं, हाँ हमारे यहाँ जो कोर्सेज होते हैं, जैसे बी एच एम है, बैचलर ऑफ हॉस्पिटल मैनेजमेंट है।
एक बार द- ऐसा दिखाते हुए दोस्त को, क्योंकि जी। जी जी।
अभी बैचलर ऑफ हॉस्पिटल मैनेजमेंट के बारे में एक मतलब थोड़ा देर में बता देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
आज से कुछ समय पहले बिहार में bachelor of bachelor hospital management नहीं होता था।
हम्म, हम्म,
बच्चे इसी कोर्स को करने के लिए बिहार से बाहर जाते थे, बेंगलोर में, दिल्ली में करके आते थे।
हम्म, जी।
आज हम बैचलर ऑफ हॉस्पिटल मैनेजमेंट को एक मधेपुरा जिला में मुरलीगंज जगह छोटा सा ब्लॉक है, वहाँ पर संस्था का मान्यता प्राप्त करके, हाँ मतलब बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं।
यानी बिहार के युवाओं को आपने कैप्चर कर लिया कि बिहार से बाहर नहीं जाना है पढ़ने।
इसमें आप जो भी कोर्स देख रहे हैं, bachelor of hospital management, bachelor of physiotherapy, bachelor of occupational therapy, bachelor of ये जो बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है, बीएमसी है, बीसीए है, बीएमएलटी है, जैसे महिलाओं के लिए एएनएम का ट्रेनिंग है।
hmm, hmm, हम्म,
एक साल का कोर्स है, सीएमडी का ट्रेनिंग होता है, जो मैट्रिक पास करके अगर इंटर किसी कारण से नहीं पढ़ा, घर में बैठे हुए, तो एक साल का ही ट्रेनिंग करेगा, जिसको हम लोग कंपाउंडर बोलते हैं।
हम्म,
तो ये एक साल में कंपाउंडर बन जाएगा।
अच्छा। जी।
पंद्रह हज़ार बीस हज़ार का नौकरी इसको कहीं खोजने के लिए जाना, घर के बगल में जो अस्पताल है वही इसको रख लेगा।
जी।
उसके बाद देखिए ई सी जी टेक्नीशियन है, जो हमेशा हम लोग का ई सी जी टेस्ट कराना पड़ता है।
हम्म,
किसी भी अस्पताल में जाएगा इसको तुरंत नौकरी मिलेगा, कहीं पर है ही नहीं है वर्कर इसका ई सी जी का ट्रेनिंग लिया हुआ। और सरकार के द्वारा दो साल का ये कोर्स चलाया जा रहा है। दो साल में उसको उतना ज़रूर सिखा देते हैं हम लोग कि कहीं भी बेहतर अस्पताल में, चाहे एम्स हो या कहीं भी उसको नौकरी मिल सकता है।
जी।
इसके बाद देखिए ये ओ टी असिस्टेंट है, डी एम एल टी है, लैब टेक्नीशियन।
हम्म,
कितना इम्पोर्टेंस है लैब टेक्नीशियन का देखिए इस बिहार में, देश में मतलब कोई भी आदमी जो ब्लड जांच करते हैं तो ब्लड जांच करने में देखिए होता क्या है, अगर चार बार आपको सुई भोंकेगा तो कितना टेंशन होगा।
बिल्कुल, अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है उसकी। हम्म,
अगर उसको कोई ट्रेंड आदमी नहीं है और वेन खोजने में उसको चार बार सुई लगाना पड़े तो एक तो ऐसा ही भी बीमार होकर आदमी अस्पताल जाता है, वहाँ पर डबल बीमार पड़ जाएगा वो जा करके।
बहुत ज़्यादा होता है लोगों को। हाँ। बिल्कुल।
तो इसमें हम लोग ट्रेनिंग देते हैं कि एक बार में लैब टेक्नीशियन है तो एक बार में ब्लड निकाल ले, ऐसा हम लोग सिखाते हैं उसको।
हम्म, हम्म,
इसके बाद देखिए डी फार्म कोर्स है।
हम्म,
पूरे देश में जब एक बार सरकार जब ये किया कि जिस जो डी फार्म किए हुए वही दवा दुकान खोल सकता है, अगर ये सरकार सख्ती से लागू कर दे तो अस्सी प्रतिशत दवा का दुकान भारत में बंद हो जाएगा।
हम्म।
और ये डी फार्म
आपको नहीं लगता है कि सरकार की तरफ से भी कुछ चूक हो रही है जो कि जिसका खामियाजा लोग
नहीं नहीं, चूँकि हमारे पास है नहीं, हैंड नहीं है, तो कुछ कुछ चीज़ों को देखा जा रहा है। चूँकि सरकार कुछ समय दिया कि डी फार्मा जो जो पास करेंगे वही दवा दुकान खोलेंगे, तो दो साल का फिर समय दिए हो कि ठीक है, हाईकोर्ट में कुछ लोग गए थे तो दो साल के बाद हम लोग इसको सख्ती से लागू करेंगे।
हम्म, जी जी। हम्म।
तो दवा दुकान वही कर सकता है। जिन।